नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रंजीत है और आप देख रहे हैं वीडियो लेके आया हूँ यह है लाइट लिक्विट पेराफिन के बारे में कुछ लोग इसे मिनरल ओयल भी कहते हैं कुछ लोग इसे ललपी कहते हैं जिसको सौर्ट फॉर्म बोला जाता है लाइट लिक्विट कहीं किसी ने किसी रूप में ललपी को यूज करेंगे तो इसलिए इसके इनिफ्वर्मेशन देना बहुत ज्यूरूरी था पिछले कुछ वीडियो में ऑलरेडी मैंने कुछ प्रॉडक्स में इसे यूज किया हुआ है ललपी हम क्यों कहां यूज करते हैं उसका काम क्या है यूज करने का इसके बारे में हम आज के वीडियो में देखेंगे दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं करता हूँ आपसे एक रिक्वेश्ट कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ल दिखने में जैसे आप सिलिकॉन होता दिखने में जैसे आपका एलफोक्स होता दिखने में सेम उसी तरह दिखने में आपका एललपी होता है एललपी दिखने में ट्रांस्प्रेंट उसमें स्मेल नाम की कोई चीज नहीं होती साथ ही कलर लेस होता है अभी तो आपने देख के टेस्टाइल के कुट में भी यूझ किया जाता है इन्डेश्टियली यूझ में भी लिया जाता है तो सबसे पहले मैं बटा दो कि कॉस्मेटिक में टो क्यों works किया जाता है और कोस्मेटिक यूझ かरने से कॉज्प पिल्स और दाने निकलते हैं आपके चैरों पे उन दानों को यह खतम करने का काम भी करता है इसे हम जादा करके 걸 क्रीम में यूस में यूज करते हैं यह तो रहां कॉस्मेटीक ग्रेट की बाते हैं इस degrees जो है food grade में भी use करते हैं food grade में आपने देखा होगा कि अगर आप बजार जाते हैं और बजार में कुछ fruits होते हैं जिसमें पे sticker लगे होते हैं वो sticker क्यों लगाया होते हैं वो sticker ये दिखाते हैं कि ये paraffin के coated किये हुए fruits है paraffin को coat करने की क्या जूरूत होती है paraffin से coat करने का important कारण ये होता है ताकि वो fruits खराब नहों सके और लंबे समय तक चल सके इसी वज़े से उसमें paraffin की coat की जाती है कुछ लोग बताते हैं कि इसमें mom लगी है वो mom ही paraffin की coat होती है हाला कि कुछ लोग इसे ज्यादा मातरा में coat करते हैं जो कि सही नहीं होता है तो इसका एक measurement दिया होता है जो government provide करती है उस measurement से ही इसे coat किया जाता है ये तो रही दोस्तो LLP की बात आगे के next video में हम देखें किसी और products के बारे में तो अगर आपको आज की video अच्छी लगे तो इसे like, subscribe और share करना न भूले और मेरे next video को जरूर वेट करें तब तक के लिए धन्यवाद